मज़ा आगया नारिल पानी पीके तुम्हारे पास 500 के शुट्टे है गया? जी माडम मैं देखती है चल ठीक है मैं चलती है हरे में साब हाब आप ने नारिल पानी पी लिया और मैंने आपको 500 रुपे के शुट्टे भी दे दिये पर आपने 500 का रुट तो दिया ही नहीं मुझे आप मेरे पैसे तो दीजिए ये पैसे मैंने पता है क्यों लिया है क्योंकि मुझे राशन का समान खरीदना है इसके लिए मांगया तुझसे पैसे माडम उसमें मैं क्या कर सकती हूँ अब मेरे 500 पे तो दीजिए अबे तुझे ये वर्दी नहीं दिखाई देती क्या तू अब एक पुलीस वाली से पैसे मांगेगी कल सुबा उठते ही ना तेरी ये रेडी उठवा दूँगी मैं हां से समझी सड़क पे आ जाएगी तू आई बड़ी पैसे मांगने वाली मैडम आपने नारियल पानी पी लिया आपने मुझे पैसे भी नहीं दिया उपर से साड़े चार सुर पे मैंने आपको दिया वो भी लेके जा रही है ऐसे कैसे चलेगा मैडम अबे बोला ना मुझे राशन लेना था इसलिए तुझसे कैश लिया है और वैसे भी ना ये रेडिया लगाने का ना हम लोग हफता लेते हैं बेटा मुझे लगते है शायद नो तुझसे एरिया में नहीं आई है पर मैडम वो हफता लेने के लिए तो एक और पोलिस वाला आता है हम उसे दे देते हैं हफता आपको अलग से हफता मतलब तो उसका हिसाब उससे ही करना मैं यहाँ पर रोज आओंगी और रोज नारिल पानी पीके जाओंगी और उसके बदले में ठेंगा दे के जाओंगी और पैसे भी लेके जाओंगी जैसे आज लिए रोक सकती है ना तो र मैडम, मैं आपका करा है जोड दिया, मैं ऐसा मत कीजिए. मैं बड़ी मुश्किल से पैसे कमाती हूँ और आप ऐसे कर रहे हैं मेररे साथ. मैं आपका की हाथ जोड दिया, मैं प्लीज आसा मत कीजिए. ensa man, पुरक कीजिए. अरे मैडम, इसे समझाओ ना, कि एक पुलिस वाली की वर्दी में कितनी ताकत होती है, मुझसे बैसे मांगी है ये, मैडम देखे न, ये मैडम मेरे साथ कितना गलत कर रही है, मैडम ने नारिल पानी पिये, पचार सुर्पे बनते थे, मैडम ने बोला पान सुर्पे के इनसे कईया मेरे पैसे वापस करते हैं, अबे, इसे क्या बता रही है, ये क्या कर लेगी, क्या उखाड लेगी है मेरा, इसे भी बता है, ये एक पुलिस इंस्पेक्टर की क्या अताकत होती है, एक सेकंड, अब इस नारियल वाली से जितने भी पैसे लिया न, सभी के सभी स से वापिस करूँ एह हाथ हड़ा